Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज सुबह हमारे गार्डन में बंदर आ गए थे जिन्होंने काफ़ी सारा नुकसान कर दिया। ये अपराजिता के फूल हैं जो कि कलियाँ भी हैं, फूल भी हैं, इनको सारा तोड़ दिया है और इस पर एक फली भी आई हुई थी जो जल्दी ही सीड बनकर तैयार होती, लेकिन बंदरों ने उसको भी खा लिया। तो आज काफ़ी सारा नुकसान किया है जिसे देखकर काफ़ी दुख हुआ है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम केवल बंदरों के कारण ही नहीं ग्रो कर पा रहे हैं। हमारे यहाँ काफ़ी सारे बंदर हैं, हमने आपको लास्ट वीडियोस में भी बताया हुआ है। दो तीन ग्रुप हैं बंदरों के, उसमें एक ग्रुप में लगभग पचास बंदर हैं। इतने सारे बंदर आ जाते हैं एकदम से और बहुत सारा नुकसान कर जाते हैं। तो नीचे वाले गार्डन में तो काफ़ी सारा नुकसान कर देते हैं। जो नींबू के पौधे पर नींबू आए हुए थे उनको भी तोड़ दिया है, बहुत सारा नुकसान करते हैं। तो ऊपर तो हम एकदम से ध्यान रखते हैं। तो इस तरह से पौधे पर अभी भी दो फूल आए हुए हैं सफ़ेद अपराजिता पर, और ये वही पौधे हैं जो कि हमने 12 इंचेस के पॉट में ग्रो किए हुए हैं। और एक ब्लू अपराजिता है, उसमें एक वाइट अपराजिता जो कि हमने एज ए प्लांट ग्रो किए थे, क्योंकि अपराजिता Creeper होती है लेकिन हमने इसको पौधों की तरह चलाया था। तो वीडियोस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये टहनी बिल्कुल बीच में से अलग कर दी है, लेकिन इसमें अच्छी बात ये है कि इन्होंने इसको बिल्कुल स्टेम से अलग नहीं किया है, ये स्टेम से जुड़ी हुई है, तो हम इसको ठीक कर सकते हैं। क्योंकि गार्डन में हम कोई काम ऐसे करते हैं जैसे हम वाटरिंग करते हैं या फर्टिलाइज़र देते हैं, तो गलती से किसी प्लांट की टहनी टूट जाती है तो उसको आप ठीक कर सकते हैं अगर वो स्टेम से अलग नहीं हुई है, प्लांट से अलग नहीं हुई है, बहुत आसानी से ठीक हो जाता है। तो ये जो पौधा है इस पर आज हम यही ट्राई करेंगे। वैसे हमने इसको तीन बार पहले ट्राई कर चुके हैं, एक क्रिसेंथेमम पर यानी गुलदाउदी पर, और एक मोगरा के पौधे पर यानी जैस्मिन पर, और एक तुलसा जी के पौधे पर हमने इसको ट्राई किया है, और एक बार हिबिस्कस के प्लांट पर भी हमने इसको ट्राई किया था, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो आज हम आपको ये ट्रिक बताएंगे। तो अगर गलती से कोई टहनी टूट जाती है तो आप उसको सही कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और वो कैसे करेंगे, ये एक ग्राफ्टिंग टेप है, ग्राफ्टिंग टेप नहीं है ये, ये वो है एमसील टेप है जो कि हमारे यहाँ टैंक लगाया जाता है, प्लम्बर आते हैं तो जो टैप यूज़ होती है वाटर टैप, उसमें ये लोग यूज़ करते हैं इसको। तो ये सभी के घरों में होगा क्योंकि ये बचा हुआ रह जाता है, जब सामान बच जाता है फिटिंग के बाद तो उसके बाद ये सामान बच जाता है, तो आप उसमें ज़रूर देखिए, आपके पास ज़रूर होगा ये, और नहीं है तो आप इसको ला सकते हैं मार्केट से, दस बीस रुपए में मिल जाता है ये केवल। ये एमसील टेप है जो कि वाटर टैप लगाने के काम आता है, तो आप किसी भी प्लम्बर के यहाँ पर इसको ले सकते हैं। तो सबसे पहले पौधे को बांध देंगे, जिससे जो ये पौधा है ये दोबारा से जुड़ जाएगा, और हम इसको ऊपर से एमसील टेप इस पर लगा देते हैं। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। एक बार हमने इसे क्रिसेंथेमम की टहनी पर यूज़ किया था, एक बार मोगरा की टहनी टूट गई थी, और सबसे पहले जब हमने इसे दो तीन साल पहले यूज़ किया था, जब तुलसा जी का पौधा गलती से टूट गया था एक, तो बहुत दुख हुआ था, तो उस पर सबसे पहले ट्राई किया था, करके देखा था, और उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिला था। तुलसा जी का पौधा फिर से ग्रोथ करने लगा था।
तो अगर टहनी, कोई भी टहनी टूट जाए तो आप ये ज़रूर ट्राई करें एक बार, क्योंकि क्रिसेंथेमम जो होता है बहुत ही नाजुक टहनी होती है उसकी, उसमें फर्टिलाइज़र देते समय या पानी देते समय आपको एक ना एक टहनी ज़रूर टूट जाती है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए एक बार इसे, बहुत अच्छी चीज़ है ये। और आप इसको एज ए ग्राफ्टिंग टेप भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास, तो ये सबके पास ज़रूर होगा, अगर आपके यहाँ टैंक लगा हुआ है तो जो प्लम्बर लोग जो सामान छोड़ जाते हैं उसमें ये ज़रूर आपको मिलेगा, और नहीं है तो ज़रूर मार्केट से लेकर आइए, एम सील टेप नाम से मिल जाएगा आपको और केवल दस बीस रुपए का मिल जाता है। और प्लांट के लिए हमने इसको पहले तो रखा हुआ था घर पर, लेकिन फिर वो ख़त्म होता जाता है तो हमने स्पेशली प्लांट के लिए इसको मंगा कर रखा हुआ है अपने प्लांट्स के लिए। तो ऐसा ज़रूर होता है कभी ना कभी कोई ना कोई टहनी टूट जाती है तो उसको हम ठीक कर देते हैं। एक बार हिबिस्कस की टहनी टूट गई थी गुड़हल के पौधे की, तो उस पर भी हमने यही टेप यूज़ किया था और वो दोबारा से जुड़ गई थी, क्योंकि ये इसमें हवा नहीं जा पाती है बीच में और ये दोबारा से ग्रोथ कर लेता है, दोबारा से ये ठीक हो जाता है। जिस तरह से चोट होती है और आप उस पर कोई भी बैंडेज लगा देते हैं या फिर जैसे प्लास्टर कर देते हैं तो हमारा जो घाव है वो बिल्कुल ठीक हो जाता है, या फिर जैसे हड्डी टूट जाती है, कोई बोन क्रैक हो जाती है तो उसमें भी हम प्लास्टर करते हैं, तो उसी तरह से सेम यही है। अगर पौधा अलग नहीं हुआ है, जो टहनी है वो अलग नहीं हुई है पौधे से, तो आप उसको बहुत आसानी से ठीक कर सकते हैं। और इसको हटाने की ज़रूरत भी नहीं होती कि जब पौधा ठीक हो जाए तो आप इसको हटा दें, ये अपने आप खुल जाता है और ठीक हो जाएगा अपने आप, तो इसको हटाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है, इम्पॉर्टेंट जानकारी है जो कि आप शेयर कर सकते हैं। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसी, ऐसी ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन हम आपको आगे भी देते रहेंगे। बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, उसी से ही आपको नेक्स्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलेगा, तुरंत मिल जाएगा। तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो देखिए पौधा बिल्कुल तैयार है, अब ये दोबारा से अच्छे से ग्रोथ कर लेगा। हम आपको और वीडियोस में इसकी अपडेट देते रहेंगे, इसलिए सभी वीडियो को देखा कीजिए, सब में कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन होती है और प्लांट से रिलेटेड आपको कोई नई जानकारी ज़रूर मिलती है। जो एक्सपीरियंस हम अपने प्लांट से लेते हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे, अच्छे बुरे जो भी हों, और निगेटिव और पॉजिटिव सभी तरह के पॉइंट आपके साथ शेयर किए जाते हैं, जिससे हम सीख पाते हैं कि हमने क्या गलती करी। तो ज़रूर आप चैनल को देखते रहिए और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो ये चीज़ दस बीस रुपये में आपको बहुत आराम से मिल जाएगी और इसमें आप अपने पौधे को फिर से ठीक कर सकते हैं।
कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है और कोई क्वेरी है वो भी पूछ सकते हैं या सजेशन है तो वो भी पूछ सकते हैं, अगर दे सकते हैं आप सजेशन। देखिए ये एक और larva है जो कि Butterfly Caterpillar है। तो सबसे शुरू में जब हम गार्डन में आए थे तो हमें पता ही नहीं चल रहा था कि ये लीफ है या ये कोई caterpillar है। तो अच्छा हुआ हमने इसको नहीं, इसको देख लिया, क्योंकि अगर हम इसको ना देखते तो ये सारी लीफ, इसकी जितनी भी इसकी लीव्स हैं वो सब खा जाता और एक पूरी लीफ तो इसने पहले ही खा ली है, देख ही सकते हैं आप। और बिल्कुल ये पत्तियों के जैसा है तो पहचान में नहीं आ रहा है। तो एक दिन के अंदर ये पूरा Plant गायब कर देता। और ये पाउडर पफ का Plant है जो कि बहुत मुश्किल से हमने सीड से ग्रो किया है। इस पर भी जल्दी ही हम एक वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। तो देखिए सारी जो इसकी पत्तियां हैं सबको खाता जा रहा है और ये बहुत छोटा होगा, लेकिन अभी इसने पत्तियां खानी शुरू कर दी तो देखिए कितना बड़ा हो गया है। तो कल हमने इसमें Plant में वाटरिंग की थी तो बिल्कुल ठीक था ये Plant. और आज सुबह जब हम गार्डन में आए तो देखिए आप, एक लीफ इसने पूरी ख़त्म कर दी है और ये दूसरी पर भी पहुंच गया है। तो अब हम इसको, जो हमने लास्ट वीडियो अभी शेयर की थी आपके साथ, उसमें हमने अब आपको बताया था कि किस तरह से आप इस larva को हटा सकते हैं अपने गार्डन से। तो वो वीडियो आप ज़रूर चेक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। तो ये Butterfly Larva होते हैं, caterpillar होते हैं, ये नुकसान नहीं करते हैं। इनको हम यहाँ से उठाकर दूसरे Plant पर बाहर रखाते हैं तो ये जल्दी ही इनसे तितली बनकर तैयार हो जाएगी। वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा। Thank you.